देखिए थर्टी सेवन नंबर कह रहा है कि DEF क्रमशः किसी त्रिभुज की भुजाओं ए बी BC और CA के मध्य बिंदु है, तो हमें त्रिभुज DEF और त्रिभुज ABC के क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है। चलिए देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, उतना ही अच्छे तरीके से इसको बनाया जाएगा। मैं यहाँ पे एक त्रिभुज ले लेता हूँ ABC, ठीक है। अच्छा, इसकी भुजा AB पर D है और भुजा BC पर जो है आपका E है और भुजा AC पर जो है आपका F है, या CA पर जो है वो F है। तो इन तीनों को मिला देते हैं, DE को, सॉरी DE को, CF को और यहाँ पे EF को, D, DE को, DF को और EF को, तीनों को मिला दिए, यानी कि त्रिभुज DEF बन गया। तो इन दोनों के क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है। दिया क्या है? दिया है त्रिभुज ABC में, ABC में, त्रिभुज ABC में क्या देख रहे हैं यहाँ दोनों त्रिभुजों में? यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ जो DEF है ना इस त्रिभुज में, या D AB का मध्य बिंदु है, E जो है BC का और F CA का है। तो यहाँ कह सकते हैं कि DE तथा F क्रमशः क्रमशः AB, BC तथा CA का मध्य बिंदु है, का मध्य बिंदु है। तो क्या करना है? तो ज्ञात करना है, तो ज्ञात करना है, क्या ज्ञात करना है हमें? तो area of triangle DEF और area of triangle ABC दोनों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। चलिए इसका हल देखते हैं। मैं यहाँ देख रहा हूँ कि DE तथा F जो है क्रमशः क्रमशः AB, AB और किसका, AB का और BC का और, और CA का मध्य बिंदु दिया है, मध्य बिंदु है, ठीक है, मध्य बिंदु है। तो हम लोग जानते हैं, एक प्रमेय जानते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं, हम जानते हैं मध्य बिंदु प्रमेय, क्लास नाइन्थ में हम लोग पढ़े हुए हैं कि दो भुजाओं के, त्रिभुज की दो भुजाओं, कैसे लिखते हैं, त्रिभुज की, त्रिभुज की दो भुजाओं को, दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को, मध्य बिंदुओं को, मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा, मिलाने वाली रेखा तीसरे भुजा की आधी होती है, तीसरे भुजा की आधी होती है, तीसरे भुजा की आधी होती है, ठीक है। यानी कि आप देखो इस त्रिभुज ए बी सी में यहाँ पे डी और ई को मध्य बिंदु है ना, ए बी का और बी सी का, तो यह डी ई जो होगा तीसरी भुजा का आधा हो जाएगा, यानी कि डी ई जो होगा हाफ हो जाएगा ए सी का। अच्छा, ई एफ जो हो जाएगा वह हाफ हो जाएगा ए बी का। अच्छा, और डी एफ जो होगा हाफ हो जाएगा बी सी का, कह सकते हैं ऐसे ना। अच्छा, यानी कि आपने यहाँ देखा कि डी ई बटा में ए सी, डी ई बटा में A C one by two, E F बटा में ए बी यह भी आपका वन बाई टू, और डी एफ बटा में बी सी यह भी आपका वन बाई टू है ना जी। यानी कि हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर कि डी ई बटा ए सी बराबर ई एफ बटा ए बी बराबर डी एफ बटा में बी सी बराबर वन बाई टू। तो इनके देख रहे हैं ना कि तीनों भुजाओं का अनुपात बराबर हो गया, तो यहाँ पे नहीं कह सकते हैं कि त्रिभुज DEF समरूप हो जाएगा त्रिभुज ABC के, हो जाएगा ना समरूप। चलिए, तो आप ए बी सी नहीं लिखो, इसमें ए बी सी नहीं लिखना, क्योंकि संगत भुजा ध्यान देना होगा ना, संगत से ध्यान रखना। अगर आप DEF लिख रहे हैं तो यहाँ ए सी बी लिखना होगा, ए सी बी, ठीक है, ये ठीक रहेगा। कैसे हुआ? भुजा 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 समरूपता, ठीक है, नाम सोच समझ के लिखना होता है। अब चलिए, आपको पता है कि दो समरूप त्रिभुजों के, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात, क्षेत्रफल का अनुपात उनके, उनके संगत भुजाओं के, संगत भुजाओं के अनुपात के, अनुपात के वर्ग के बराबर होता है, वर्ग के बराबर होता है। तो यहाँ से लिख सकते हैं कि area of triangle DEF बटा में area of triangle A C B बराबर डी ई बटा ए सी का वर्ग, डी बटा ए सी का वर्ग। तो डी बटा ए सी तो वन बाई टू है ना जी, तो वन बाई टू का वर्ग वन बाई फोर यानी कि एक अनुपात चार। अच्छा, इसको क्षेत्रफल है ना जी, तो ए सी बी लिखो या ए बी सी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यानी कि यहाँ से area of triangle D E F बटा में area of triangle A B C जो है वह कितना है वन बाई फोर, यानी एक अनुपात चार आ गया। समझ गए? तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करेंगे, और इससे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरे बुक का लिंक दिया है। साथ ही साथ आपको एनसीईआरटी और केसी सिन्हा का भी वीडियो मिलेगा। Thanks for watching the video.